राम राम जैस्रे राम बाबा सार ये चैनल पर आप सभी मित्रों का हार्दिक अभी नंदन है सुबा के च्छे बच का 30 मिन्ट हो चुके हैं बिस्तरा छोड़ चुका हूँ लेकिन सब्वा पांथ बजे अवस्टकार्यों से निर्वत हो चुका हूँ देखे सूरी देव मार्क पर हैं और चंदा मामा खुब सथ तरके से नब में दमक रहे हैं सांत में एक तारा भी है जैसे चंदा मामा को टीका लगाया गया हो आज मंगलवार है और रसुई का सफाई का दिनुई में आगे हैं सब कुछ अस्त व्यस्त पड़ा हुआ है ठीक करता हूँ फिर वैसे ही हो जाता है विक्या सेमें चल रहे हैं किर्केट टूर्नमेंट बारा बारा ओवर का टूर्नमेंट चल रहा है कल वहीं था रोज रोज आपको एकी चीज़ दिखाऊं खाना बना रहा हूँ बरतंद हो रहा हूँ तो आप भी बोर हो जाएंगे पर्यास कर रहा हूँ कुछ नया नया दिखाऊं आपको तो अभी तो होगी सफाई यहां पे उसके बाद होगी पूजा अर्चना और फिर देखता हूँ पर्भुच्छा क्या होती है मित्रो आठ बचकर एक्किस मिनिट छै पैतिस से लेक अब तक क्या किया अंदर बाहर छुरकाओ किया धरू लगाया नहाने के बाद कपड़े बदलने हैं सेलेक्ट कर लिए हैं कपड़े गीले हैं दूप में सुक नेले रख दिये हैं इधर पानी गरम किया जा रहा है और इधर वर्तनों को धो दिया गया है तीनों ड्रम खाली हो गए हैं पनगर जाके पानी भी भनना है इसके बाद पूजा के दूबरतन है और लोटा है तीनों के सौरी वो भी चमकाने हैं तो बजरिंग बडी ने कहा राक से चमका तो गरम गरम राक भी त्यार रहेगी जिन्दिगी में वक्त नहीं होता है और हम कहते हैं मजबूरी मजबूरी नहीं अपने काम में कोई मजबूरी नहीं होती है उसमें लेना चाहिए आनंद जो भी कारी करो हम अपने लिए करते हैं तो उसे दिल लगा के करना चाहिए यानि के आत्मा को डाल के और उसका जो रिजल्ट होता है वो हमेशा अच्छा होता है तो इसी बात पर कहिए राधे राधे आठ बच कर पच्पन मिनट स्नान कर लिया है अब कोने है पूजा के बरतनों की गिसाई यानि के चमकाई नौ बच के बीस मिनट हो चुका है जो सारे कारी थे वो पूर्ण किये अब है परभू का नाम तो बैड़ यह हूँ आके अपने आसन पर और अराध्य विराजमान है उपर भी और यहाँ पर भी स्री रामचरी मानस भी है दिन पहले मार्किट में गीता का ग्यान इनामा पुस्तक मिली इसे पढ़ा तो पाया कि यह असली गीता नहीं है इसलिए प्रभू से समा मांगी और मंदिर के यहां से हटा के साइड में रख दिया गया है धूब बत्ति के लिए समाल करता हूँ चमका के रख दिये हैं और प्रभू का जो कलस है वो भी चमका के रख दिया गया है तो अब बैठींगे पूजा में तो अपर आरती हूँ एक बात तो बदाना भूली गया लाइट नहीं है इस लिए टॉस टाइड लेकर बैठा हूँ अभी अन नहीं किया है जब बढ़ने की बारी आएगी उस वक्त इससे अन किया जाएगा खोली है ठंडी हवा सहला रही है और अपने को बचाने के लिए क्योंकि सुवे से पानी में हूँ हाथ सुन हो चुके हैं उगलिया सुन हो चुकी है तो जल्दी से सरीज गरम हो या गरम रहे इसलिए स्वाटर भी पहन लिया है तो अब सुरू करेंगे प्रभू का नाम रा और जो सबसे जरूरी है यानि के पूजा वो पून कर चुका हो सुवे की साम की साम के हो और अभी आप देखिएगा सेट अप बबासादी की रसोही का चम चमाता वातावा और थोड़े से बरतन जो आवशक है तिंचरिया के लिए बरतनों की कमी नहीं है लेकिन जितनी आवशकता है उसको भी कम करके जीना पसंद करता हूँ क्या नहीं चाहिए हमें हर चीज चाहिए सुई से लेके सब बल तक लेकिन नहीं बाबा साद्गी सोचता है जो चीज सबसे ज़्यादा आवश्चक है जिसके बगैर बाबा साद्गी की दिंचरिया पूरी नहीं होती है वो सबसे पहले पैसों को खर्च करके दिखावा करने क का सौक बाबा साथ की को नहीं है पहुच गया हूँ चंखला मार्केट गुरू जी की दुकान पर और यहां से लिया जाएगा मंडवे का आटा और यह है और गुरू जी अभी देखेंगे कितना किलों आटा इनके पास में है यहां भी वह हालुआ भागते चोर की लंगोटी हाथ तीन सो ग्राम लेकिन बाबा साधी काम बन गया है मौसम भी अंगड़ाई ले रहा है बहुत खुपस्रा लगता है यहां पर दू बचकर दस मिनट और यह है विकली ठी हर मंगलवार को गुड़ पहाड़ी में कहते हैं गुड़ो कटक कोई सूगर नहीं अभी एक चाय पर दिन निकालने वाला है बाबा साधगी बाबा साधगी कोई बहुत बड़ी तोप नहीं है तोप है अराध्य जिनके नाम पर आज वर्त रखा है वही जो है सारी सक्ती देते हैं तो ये भी एक चमतकार पर भूगा कि साठ साल तक दिन की तीन और चार चाय पीने वाला अच्छानक हबते की एक चाय पीता है तो चमतकार रजरा आया आपको पर भूगा या नहीं आया यकिन करेंगे तो आएगा तोकि वो जो है इतने सक्ती साली हैं कि वो जब चाहें तब वो सब कर सकते हैं तो बाबा साथगी की एक चाय पे उनकी जो दया होती है वो हटे भर के लिए होती है तो अब चाय पी जाएगी और साब को प्रभू के लिए कुछ निया बनाने वाला हूं तब तक के लिए राधे राधे मौसम बदल गया है बादल चाह गए है यदी बारिस हुई अभी इस तब किलियर है यदी बारिस हुई तो फिर पावर जाएगी पावर जाएगी तो सारा काम खराब हो जाएगा साथ बचकर तस मिनिट और अब त्यारी है रात के भोजन की ग्यहूं का आटा साथ में है मंडवे का आटा जो आज सुबह ही लेकर आया हूँ प्रूठी का साइज बड़ा है लेकिन गुलाई थोड़ी सी कम हो गई है वरना नमबर वन हो जाती है आज बजरंग बली भी मुझे कोसेंगे कहेंगे सहर में लोग मुझे काजू पिस्ता बदा अपनी क्याकर डाल के खी खिलाते हैं और ये दुस्ट मूर्ख जो मेरा चेला भी है और भक्त भी है ये मुझे खिला रहा है मिलेट्स मंडवे की रोटी और साथ में गुड़ की डली ना जाने आज पर भू क्या करने वाले है मेरा लेकिन क्या करें भाव है इच्छा है और हमेशा दिखावे से दूर जो सच्चाई है उसी के साथ चलता हूं तो अभी बनाते हैं मंडवे की रोटी बन गई है गोलगपपा मित्रो बजरमगली का परसाथ वापिस ले लिया है परभू से और अब करेंगे राधे राधे इस आटे की बहुत खासियत है एक तो ये सुगर पेशन के लिए बहुत सांदार है नमबर दो आप सौ किलो कोई सबी घी ले लीजिए और एक किलो लीजिए इस आटे को ये उस घी में फैलेगा नहीं बलकि मौका मिलते ही ये चिपक जाएगा तो इसकी ताकत ये दिखाता है कि इसके नकिट ताकत है और इसे खाने वाले के अंदर में कित्नी ताकत होगी ये हमारे बुजरगों ने सित कर दिया है चलिये राधे राधे धन्यवाद जै सिराम जै दे भुमी उतराखंड बाद माता की जै जै हिंद